मीन रासी वालों का आज का रासी फल्ले यानी की 16 सितंबर 2020 का रासी फल्ले लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 16 सेप्टिम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तीथी है चतुरदसी नक्छत्र है मगा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है बुद्ध बारे आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बज के 6 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6 बज के 24 मिनट में रितु है सरद आज का दिन काल है 12 घंटे 17 मिनट 45 सेकेंड का महिना है अस्विन आज के दिन सुभ शमय नहीं है असुभ शमय सुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 40 मिनट पीएम तक आज के दिन राहु काल सुरू होता है 12 बज के 15 मिनट पीएम से 1 बज के 47 मिनट पीएम तक आज के दिन दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो दोस्तों इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वेडियो के नीचे जै स्री गनेस कमेंट कर दें दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और आपके आज के दिन का अनोखा टोटका है जिस टोटके को अगर आप आज माते हैं तो आपका आने वाला शमय बिहतर और सांदर हो जाएगा तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके घर पड़िबार के बारे में दोस्तों घर पड़िबार के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान्य से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन अगर अपने घर पड़िबार में आप कोई पड़िवर्तन करना चाहते हैं द्रिष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा यदी पॉसिबल हो संभब हो तो आज के दिन आप पडिवर्तन करने से बचने का प्रियास करें दोस्तों अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय सामा अगर आप अपने प्डेमी या अपनी प्डेमिका से कोई वादा करते हैं, कोई प्रोमिस करते हैं, तो वादा करने से पहले आप ये पता कर लें कि आप जो वादा करने वाले हैं, क्या उस वादे को पूरा करने में आप शक्छम हैं। अगर आप उस वादे को पूरा करने का सामर्थ रखते हैं आप वादा तभी करें अन्य था आने वाले शमय के दोरान आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा दोस्तों अगर आपके कामकाज आपके बेपार बेवसाई की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान ने रहेगा न जियादा बिहतर न जियादा खराब लेकिन अगर आपके श्वास्त की बात करें तो श्वास्त के द्रिष्टी कौन से आपका शमय ब बहुत जियादा उंचा होगा और इस वजह से आने वाले शमय के दोरान आपके श्वास्त के मामलों में आपको कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखा तोटका भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक के बारे में दोस्तों आज के दिन आप असनान ध्यान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करें बजरंग बली की पूजा करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा दोस्तों आज आपके लिए भग्यसाली रंग है नारंगी और सुनहरा आज के दिन आपके लिए भग्यसाली अंक है छे यनी की सिक्स तो दोस्तों यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे जै हनुमान कमेंट कर दें और साथ में इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें दोस्तों इस वेडियो को आप वाटसेप, फेस्बुक, इंस्टाग्राम, ट्वीटर हर जगह से यर कर दें ताकि आपके शंपर्क में जो भी लोग हों वो इस वेडियो को देखें और अपने आने वाले शमय को बिहतर और सांदार बना सकें धन्यवाद